नमस्कार मैं हो ससी आया ज्यारखन की टॉप 25 पर्मोग खबर जानते हैं नई उद्योग नीति को कैबिनेट की मंजुरी पांच लाख रोजगार का लग छे ज्यारखन में 5 लाख लोग को रोजगार और 1 लाख लोग के निवेस का लग छेराकर बनी ज्यारखन अध्योगी एवं निवेस परुचाहन नीति 2021 को मंत्री परशत की बैठव के मंगलवार को मंजुरी दे दी गई है यह निति 1 अप्रेल 2021 से 5 बर्शों के लिए लाख होगी नए निति में 5 सेक्टरों टेक्स्टाइल और अपेरल, आटो मोबाइल, आटो कॉंपोनेंट्स और इलेक्टिकल विकल, एगुरोप फूर्ड प्रोसेसिंग और मिट प्रोसेसिंग इंडरस्ट्री, फार्मा, क्यू सेक्टर, स्टार्ट अप आएंड, इक्यू बेशन सेंटर्स, सिक्षा यम तक्निकी संस्थान, हेल्थ केर, पर्याटन, सुचनाप परद्योग की राजे में नई उद्योग निति से निवेस का द्वार खुलेगा हिमंत्सुरेन मुख्य मंत्री हिमंत्सुरेन मंत्री परशत की बैठक के बाद प्रजेक्ट भौन में मीडिया से कहा कि राजे में नई उद्योग निति को कैबनेट ने पास किया है, नई निति से निवेस का द्वार बेहतर तरीके से खुलेगा, राजे में निवेस के लिए निवेसक नहीं होता, इस समद में राज सरकार केंदर सरकार से चर्चा करती आई है, कई पत्र भी लिखे गए हैं, दूसरे राजियों में फंसे लोगों को वापस लाने में सरकार अपनी भूमका निभा रही है, आगे भी निभाएगी, उन्होंने कहा कि कई बार मिर्तियों के बाद हेमन सुरेन समेत बिभीन दलोग के दस परमुक नेताओं ने फादर इस्टेन स्वामी की नयाईक हिरासत में मोद पर आपती दर्ज कराते हुए राष्ट पती को पत्र भेजा है, हेमन सुरेन के अलावा पत्र भेजने वालों में सोनिया गांधी, सलत पवार, ममता बनर जी सामिल है, पत्र में फादर इस्टेन स्वामी की नयाईक हिरासत में मोद को अत्यांत दुखत बताते हुए दोसियों के खिलाब करवाई की मांग की गई है रमेश बैस जारखंड के नई राजपाल त्रिपूरा के राजपाल रमेश बैस जारखंड के नई राजपाल नियुकत किये गए हैं बदादेवे बर्तमान राजपाल द्रुपदी मुर्मु का स्थान लेंगे जिनका पांच बर्ष का कारेकाल 17 मई 2020 को ही समाप्त हो गया था राष्ट पती रामनात कोविन ने मंगलवार को रमेस बैस की न्युकती जार्खन के राजेपाल के पद पर की वे सिग्र जार्खन आएंगे और राजभवन में राजेपाल पद की सपत लेंगे बता दे 22 जार्खन के 10 वे राजेपाल होंगे वे 5 बर्ष या राष्ट पती की इक्षा पर जार्खन के राजेपाल बने रहेंगे जार्खन ने केंद्र से मांगे 10 IPS ओफिसर्स नक्सलियों का होगा सफाया जार्खन में भारतिये पुलिस सेवा के पता अधिकारियों की कमी को देखते हुए सीविल सेवा परीक्षा 2020 के माध्यम से चैनी 10 भारतिये पुलिस सेवा के पता अधिकारियों कावंटन जार्खन राज सन्वर्ग में करने के लिए गिरी मंत्राले भारत सरकार से अनुर्वत करने के प्रस्ताव परमुक्य मंत्य हैमन सुरेन ने अपना अनुमदन दे दिया है आपको बता दे कि भार्तिय पुलिस से वाकपत अधिकारियों की कमी से जूजरे जार्खन में उर्वाद उन्मुलन को लेकर IPS अधिकारियों की मांग की गई है अस्थानिय युवाओ को नोकरी में 75% चमपाई सुरेन टाटा स्टील, जूसको, यूसील समेट ज्यार्खन की सभी छोटी बड़ी कम्पनियों में 75% फिश्दिया स्थानिय युवाओ को नोकरी दिये जाने को लेकर प्रवंधन से नए सीरे से बात की जाएगी उक्तबाते कल्यान मंत्री चमपाई सुरेन ने सोमवार को साम सीरी सुरेन से तीन विधाय को वपाटी नेताओ करकताओ के साथ नियोजन समेत अने मुदो पर जमसेत पूर सरकीट हाउस में बाचित की 25 जुलाई से शुरू हो रहा सावन भागवान सीव का पिरिये माह सावन 25 जुलाई से शुरू हो रहा है पतादे सावन माह के पहले पक्ष में दृतिया तिथी की हानी है और सप्तिमी तिथी की विरिधी इस कारण से यह अपक्ष 15 दिनों का है 26 को पाला सोमवारी ब्रत है पतादे सर धालूओ के मंदिर में प्रवेश के अनमाती को लेकर मंदिर परवन्दन समीती सरकार के नेनाय का इंतियार कर रही है इस बार सावन माह में चार सोमवारी पड़ेगी दूसी सोमवारी दो को वहीं तिसी सोमवारी नव और चांथी वा अम्तिम सोमवारी 16 अगस्त को है तकनीकी सिक्षा के लिए गरीब छात्राओ को हर साल एक लाख रूपए की मदा अत्मोख्य मंत्री जारखन के में धावी गरीब छात्राओ को तकनीकी सिक्षा देने के लिए राई सरकार हर साल एक लाख रूपए की आर्थिक साहता देगी बतादे में धावी गरीब छात्राओं को देश भर के तक्निकी सिक्षन संस्था में नवांकन के बाद आर्थिक साहता देने की योजना को मुख मतिह मनसुरेन मंजुरी दे दी है अधिक्तम दो सो छत्राओं को आर्थिक साहता उपलब्द कराने पर हर बर्स लगभग दो कर रुपे खर्च होंगे जारखन अईभावक संकी ओर से निजी स्कूलों द्वारा लिये जा रहे मनमाने फीस के खिलाफ लगातार मंगलवार को सोसल मीडिया के जरी अभियान चलाया गया इसके ताद ट्विटर, फेस्बुक, यूटूब के माध्यम से निजी स्कूल प्रवंधन द्वारा फीस ब्रीधी की जनकारी दी गई साथ ही ट्विटर के जरीए सी एम को टैग कर वाइस अगेंस्ट इसकूल फीस ट्विट और रिट्विट कराकर सरकार के ध्यान आक्रिष्ट कराते हुए हजच्शेप करने की मांग की गई अईभाकों ने अपने अपने घरों से प्ले कार्ड के माध्यम से मौन धारना भी दिया है ज्यारखन में 55 नाई केस मिले है जो राची से 5 पूर्वी सिहूं 17 बोकारो 6 धनबाद 2 रामगर 3 कोडारमा 3 पलामू 1 देवहर 2 गुमला 2 लातेहर 5 जामतरा 5 साहिवगन से 4 मिले है ज्यारखन में कूल मोध की संख्या 51-18 वहाई कूल अक्टिव केस की संख्या 555 है भारत में 43 या 957 केस मिले है भारत में कूल अक्टिव केस की संख्या 4 लाग 54,516 है जारखन में एक्टिव केस इस्प्रकार हैं जारखन में एक्टिव केस इस्प्रकार हैं ज़ार्खन के राइची स्थित नामकुन के जम्गल में नई प्रजाति की मकडी मिली है बतादे इस परजाति की मकडी भारत में और कहीं नहीं है अब जीव बैग्यानिक इस पर परसोध और करने में पाली बारूरा है होने बताया कि इसकी पुष्टी मकड़ियों पर सोध कर रहे महराश्ट के डाक्टर बोकड़े ने भी किया है तीलईया अल्ट्रा मेगा पावर फिर से अस्थापित करने की तियारी बिजली के छेतर में आत्म निर्भर के परियासों की कड़ी में तीलईया अल्ट्रा मेगा पावर प्लांट अस्थापित करने की परकिरिया फिर से आराम की जा सकती है पतादेपुरो में इसके लिए हुए करार को फुरा नहीं कर पाने के कारण ततकालिन राजसरकार ने रिलाइंस पावर के साथ समझाता कुरत कर दिया था यह 4000 मेगावाड इंटीग्रेटेड थर्मल पावर प्रोजेक्ट है जिसका अधिश ठापन केंद्रिय उर्जा मंत्रालेक के प्रोधानों के अनुरूप दो बिल्डिंग में किया जाना है सिक्छक संग ने भी की मोबाइल दान करने की अपील गरीब बचों को ऑनलाइन सिक्छा में मदद पहुचाने के लिए पुराने मोबाइल लेप्टोप कंप्यूटर आधि दान करने की पूलिस महा निदेशक की अपील का समर्थन सिक्छक संग ने भी किया है अखिल जार्खन प्राच्मिक सिक्छक संग के परदेश अध्यक्ष बिजेंदर चौबे महा सचीव राम मोर्ती ठाकुर वम्मोखे प्रवक्ता नसीम अहमद ने कहा की पूलिस महा निदेशक द्वारगरी बच्चों के लिए लोगों से पुराने मोबाइल कम्प्यूटर लेप्टोप और अने डिजिटल डिवाइस दान करने का संग ने स्वागत करते हुए शिक्षको सहीद सभी लोगों से इसकी अपील की है जार्खन के खेतों में मिनी ट्रेक्टर चला रही महिला किरिशक किरिशी छेत्र में महिला समोह की भागेदारी बढ़ाने की राई सरकार की पहलरंग ला रही है इस कड़ी में महिलाओ के स्वयम साहता समोह के बिच मिनी ट्रेक्टर और पावर ट्रिलर के बित्रन की सुरुवात हुई है बता दे बीते दिनों भी भीन जीलो के SHG को मिनी ट्रेक्टर और पावर ट्रिलर परदान किया गया सरकार का या कदम महिला ससक्तिकरण को बढ़ावात देना तो है ही साथ ही या कदम क्रीसी छेत्र में करांतिकारी कदम सावित हो रहा है जार्खन में बीरसा किसान के नाम से जाने जाएंगे किसान जार्खन सरकार जार्खन के परते किसानों को एक बिस्ष्ट पहचान देगी इस पहचान के तहट किसानों की एक यूनिक आईडी बनाई जाएगी जो आधार से जोड़ा होगा बता दे राज सरकार का मकसद इस विश्ष्ट पहचान के जरिये राज के करीब 35 लाग किसानों का एक डाटा बेस तैयार करना है जिसमें उनसे जुड़ी फूरी जनकारी संगरहित की जाएगी यूनिक आईडी को बिर्शा किसान का नाम दिया जाएगा राज सरकार की कोशिस रवी फसल से पुर्व दो लाग से अधिक किसानों को नई पहचान देने की है नवंबर तक चलेगी पी एम जी के ए योजना कुरोना की दूसरी लहर आने के बाद जरुवत मंदों की मदद के लिए केंदर सरकार ने प्रधानमती गरीब कल्यान और योजना को जारी रखने का फैसला किया है अब यह योजना के तहट इस साल नवंबर तक गरीबों और जरुवत मंदों को अनाज बितरित किया जाएगा केंदर सरकार ने इस योजना का नाम प्रधानमती गरीब कल्यान योजना रखा है रजरप्पा मंदीर खुलवाने को लेकर उपवास बैठे भाजपा जारखन के रामगण जीला अंतरगत रजराप्पा मंदीर खुलवाने की मांग को लेकर मंगलवार को भारतिय जनता पार्टी के करकताओ दुआरा एक दिवसी उपवास कारिकरम कायोजन किया गया इस दरण मंदीर के यग साला में भाजपा नेता राजीव जैसवाल के नेतित में दरजनों कारकरता मंदीर के पुजारी और दुखंदार उपवास में बैठे कारकरम में मुखे रुप से हाजारी बाग सौदर विधायक मनिश जैसवाल सामिल हुए हरा रासन कार्ड के लिए राची में आठ और नौ जुलाई को स्पेशल कैम जार्खन राज खाद सुरक्षा योजना के तहत राची जीला में हरा रासन कार्ड के लिए बिशेश सिवीर लगाया जा रहा है बतादे सभी परखंडों में आठ और नौ जुलाई को इस बिशे सेवीर का ओविजन किया जाएगा इस दोरान सभी ग्रामिन और नगर निगम छेत्र के अंचल कर्यालियों में आनलाइन आविजन प्राप्त किया जाएगे ग्रामिन छेत्रों के सभी प्रखण मुख्याला में 8 जुलाई 2021 और राची नगर निगम Commerce खेत्रे के सभी अंचल कर्यालों में 9 जुलाई 2021 को स्पेसल कायम कायोजन किया जाएगा धन्यवाद